Hello friends, मैं आरती आपका अपने इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हम अपने घर में डेली ही तकिया यूज करते हैं और तकिया यूज करते करते कुछ समय बाद हमारे तकिए की हालत कुछ इस तरह से पिचकी हुई और गंदी सी हो जाती है। ये मार्केट जैसा फ्लफी तकिया नहीं रहता जैसा हम मार्केट से ख़रीद कर लाते हैं। यूज़ करने के बाद उसकी हालत कुछ इस तरह से हो जाती है। तो हम आज के vedio में आपको मैं यही बताने वाली हूँ कि कैसे आप आसानी से अपने घर पर अपने पुराने पिचके हुए तकिए को दोबारा से मार्केट के तकिए जैसा नया सा बना सकते हैं। वो बिल्कुल उसी तरह फ्लफी तकिया बन जाएगा जैसा हम मार्केट से ख़रीद कर लाते हैं। ये देखिए, मैंने पुराने तकिए को कट कर लिया है और उसके बाद उसमें इस तरह से गंदी सी पुरानी सी रुई पिचकी हुई एक में सेट हुई सी निकली है। ये देखिए, बिल्कुल सेट है एक साथ रुई। अब हमें क्या करना है, इस रुई को थोड़ा-थोड़ा लेना है और एक इस तरह का कॉम्ब लेना है जिसको हम बाल सुलझाने के काम में लाते हैं, जो मोटा सा बड़ा कॉम्ब होता है। इसको आप इस कॉम्ब से हम रुई को सुलझा लेंगे जैसे हम अपने बालों को सुलझाते हैं। ये देखिए, बस रुई को आपको आसानी से धीरे-धीरे से खींचना है। ये देखिए, रुई अपनी उसी तरह से फूली फूली सी नज़र आने लगेगी। देखिए, हमको ऐसे करना है। मैं अपनी इसी तरह से सारी रुई को सुलझा लूँगी। थोड़े-थोड़े टुकड़े में लें आप, एक साथ ना लें। थोड़े-थोड़े टुकड़े को रुई के आप सुलझाते रहिए। देखिए, रुई वैसे ही पूर नई जैसी हो जाएगी, फूली फूली सी रुई हो गई है हमारी। हमको सारे तकिए की रुई को इसी तरह से कंघे से खींच खींच के सुलझा लेना है। ये काम बहुत ही आसानी से हो जाता है, इसमें कोई ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं होती है। आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बहुत ही आसानी से बहुत ही कम समय में आप ये काम कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से हमको अपनी सारी रुई को साफ़ कर लेना है, सुलझा लेना है। उसको फिर से उसी नए नए रुई की तरह फूली हुई फ्लफी रुई बना लेना है। ये देखिए, हमारी रुई नई जैसी हो रही है। अब हमें इस पूरे तकिए की इतनी सारी रुई हम सारी रुई इसको सुलझाएंगे, थोड़ा-थोड़ा लेकर हम इसको सुलझाते रहेंगे।
ये देखिए, मैंने रुई को सुलझा लिया हुआ है। ये देखिए दोस्तों, ये मेरी वही पुराने तकिए की रुई है जो इतनी सारी इकट्ठी हो गई। देखिए कितनी साफ़ हो गई है ये, और ये अपने फ्लफी अंदाज में आ गई है। अब ये देखिए, हमें एक कपड़े का टुकड़ा लेना है जो पिलो कवर के नाप का होना चाहिए। इसका हमें तीन तरफ से सिल लेना है और एक तरफ से इसका मुंह खुला रखना है जिधर से हम रुई को अंदर डालेंगे। ये देखिए, मैंने पहले से सिल कर रखा हुआ है। आप कोई भी घर में कपड़ा ले सकते हैं, बहुत अच्छा वाला कॉटन नहीं हो, पतला भी होगा तो जैसे अंदर के पिलो का कवर होता है उसमें हमको रुई को ही फिल करना है। ये देखिए, अब मैं थोड़ी-थोड़ी करके इस रुई को अपने पिलो के अंदर डालूंगी। बिल्कुल कोने-कोने से डाल देना है, खूब अच्छे से हमको अपनी पिलो को फिल कर लेना है। थोड़ी-थोड़ी सी रुई करके हम अंदर डालेंगे कोने-कोने से दबाते हुए, और इस तरह से हम ये इतनी सारी पूरी रुई इस तकिए के कवर के अंदर डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से आपको ये पूरी रुई इस कवर के अंदर डाल देनी है। आप देखेंगे कि आपका तकिया उसी तरह से फिर से नए जैसा बन जाएगा। ये देखिए, मैं अपनी रुई को तकिए के अंदर डाल रही हूँ। ये देखिए, आप थोड़ी-थोड़ी करके ही रुई डालेंगे, एक साथ पूरी नहीं डालेंगे, ताकि पूरी अच्छी तरह से हम रुई अपने इस कवर में सेट कर लें। ये देखिए, है, आप देख रहे हैं कि ये तकिया फिर से उसी तरह से फूला फूला सा बन गया है। अब हमें क्या करना है, एक सुई धागा लेना है और इस जिस तरफ का हमारे तकिए का मुंह खुला हुआ है इसके दोनों को किनारों को, दोनों तरफ के दोनों साइडों को अंदर की तरफ मोड़ते हुए और सिल देना है। कच्चा टाका ही कर लेंगे हम, क्योंकि इसके ऊपर तो तकिए पे हमें कवर चढ़ाना ही है। आप कच्चा टाका भी छोटा-छोटा सा करके इसका मुंह बंद कर सकते हैं।
ये देखिए, मैं ऐसे छोटे छोटे से टाके लगा लूँगी और ये बंद कर दूँगी। आप देखिएगा हमारा तकिए का तकिया तैयार हो गया है और ये बिल्कुल मार्केट जैसे नए जैसा तकिया हो गया है। दोस्तों, अगर ये vedio आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि vedio आपको कैसी लगी। आप अपने दोस्तों में, फ्रेंड्स में और रिलेटिव्स में ये vedio को शेयर करिएगा। चैनल को subscribe karna bilkul मत भूलिएगा। ये देखिए हमारा तकिया तैयार हो गया है, लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट जैसा नया नया सा। ये देखिए बिल्कुल फूला सा मार्केट जैसा तकिया हमारा तैयार हो गया है। ये मेरे पास दो तकिए थे, मैंने दोनों तकियों को सही करके अपने तकिए नए जैसे बना लिए हैं। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। पुराना और गंदे तकिए की जगह हमने ये फूले फूले मार्केट जैसे नए बिल्कुल तकिए बना लिए हैं। Thank you.